हमारे दिश में कम पड़े लिखे लोगों की कोई कमी नहीं है। प्रूट जूस बिजनस क्या है? ताजा फल सबजियों के सबी प्रकार का जूस अपनी दुकान में उपलप्त कराना। जूस शॉप का बिजनस ऐसा है जिसे बहुत ही कम लागत में असानी से शुरू किया जा सकता है और 40,000 से 50,000 तक में जूस निकालने और जूस को थंडा रखने की मशीन बरतन और उपकरन मिल जाते हैं। जूस शॉप के बिजनस से कमाई कितनी होगी हम आपको मोटा मोटा बता दें कि एक ठेले वाला जूस के बिजनस से आप 18-25,000 रुपे के बीच में कमा सकते हैं और अगर आपके जूस की शॉप है तो महीने का 50,000 से भी जाता कमा सकते हैं। शॉप के रिक्टियादी से बिजनस के अधिक जानकारी के लिए आप इस वीडियो की दिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पर क्लिक कर सकते हैं। Tour and Travels Business ये business एक ऐसा जरिया है जिससे traveling और कहीं घूमने फिरने की सारी सुविधाई प्राप तक की जा सकती हैं जैसे rail ticket, bus ticket, car rent, hotel, booking आदी. traveling business को आप कहीं से भी शुरू कर सकते हैं इसलिए पहले जगा चुनें चाहे तो घर से भी शुरू कर सकते हैं पर market में करना जादा बहतर है. चुनाफ करें कि आपका business किस टाइप का होगा और फिर उससे register करवाएं जैसे private limited, LLPOPC या LLCI, PAN और GST के लिए apply करें. travel agency business में आपको income गर्मियों और सर्दियों के चुट्टी के समय में अच्छी होती है क्यूंकि उसमें काफी लोग घूमने जाते हैं. पानी पूरी का वैवसाए पानी पूरी के business की अधिक जानकारी के लिए वीजियो के description box में लिंक पर क्लिक करें. पंचर और हवा भड़ने का business इस business से आप छोटी गाड़ियों से लेकर बड़ी गाड़ियों के टाय ट्यूब बना सकते हैं. इस business में 40-50,000 तक के निवेश के अवशक्ता होगी. इस business को शुरू करने के लिए केवल एक बार investment के अवशक्ता होती है. इस business से आप 12-15,000 प्रती महीने तक कमा सकते हैं. पंचर और हवा के business की अधिक जानकारी के लिए आप इस वीडियो के description box में लिंक पर क्लिक करें. सारी जानकारी पाएं. टेलर या दरजी का business टेलर या दरजी को कौन नहीं जानता हर गली महले में नहीं देखा जा सकता है. टेलर रिंग बिजनस को कपड़े से लाने का काम भी कह सकते हैं. इस business को घर से या किसी दुकान से शुरू किया जा सकता है. इन्वेस्टमेंट की बात करें तो ये करीब 30,000 से 40,000 रुपे के बीच पड़ेगा. मुनाफ़ा आपके काम पर निर्फर करता है. यदि आप दिन के 5 कपड़े भी सिलते हैं तो ये 1500 रुपे तक का तो हो ही जाता है. टेलर रिंग बिजनस के अधिक जानकारी के लिए आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिये गए लिंक पर क्लिक करें. डेरी फार्मिंग बिजनस डेरी फार्मिंग का समंध है दूद और उससे जुड़े प्रड़क्ट उतपादन करने से. इसमें आपको मुखे रूप से डेरी प्रड़क्ट यानि की वो प्रड़क्ट जो दूद से जुड़े होते हैं मारकेट में बेशने हैं. तो इस प्रड़क्ट को लगाने में कुल 1.5 लाग रुपया खरचाता है. हर दिन के 4,000 कमा सकते हैं जो कि एक बहुत अच्छा मुनाफ़ा है. डेरी फार्मिंग बिजनस के अधिक जानकारी के लिए आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पर क्लिक करें, सारी जानकारी हासिल करें. अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेर कीजिए, ऐसे और बिजनस आइडियास के लिए आप कमेंट हमें जरूर करें.